नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल INDOLIYA G में। तो दोस्तों आज हम करेंगे हिंदी की एक मैराथन क्लास, जिसमें दोस्तों हम 100 क्वेश्चंस कवर करेंगे और ये दोस्तों आपके हर एक टॉपिक से होंगे और आपको ये अपना टेस्ट के तौर पर दोस्तों देना है और 100 में से आपको अपना स्कोर बताना है कि आपका स्कोर क्या रहा। और दोस्तों वीडियो को बस पूरा देखें और वीडियो को लाइक कर दें और अपने सभी दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों वीडियो लंबी हो सकती है क्योंकि 100 क्वेश्चन हम करेंगे। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, ब्रजभाषा है, ब्रजभाषा है पश्चिमी हिंदी, बिहारी हिंदी, पहाड़ी हिंदी, पूर्वी हिंदी। दोस्तों आप बता सकते हैं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा पश्चिमी हिंदी। कौन सी दोस्तों? पश्चिमी हिंदी। ब्रजभाषा क्या है? पश्चिमी हिंदी, जो कि दोस्तों ब्रजभाषा आपकी मथुरा, अलीगढ़, आगरा, हाथरस, मैनपुरी, फिरोजाबाद, बदायूं, बरेली, ये सभी इसके क्षेत्र हैं। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, मगही किस भाषा की बोली है? मगही किस भाषा की बोली है? पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, बिहारी, राजस्थानी। दोस्तों इसका आपको आंसर देना है, तो बताएं इसका सही आंसर क्या हुआ। दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, बिहारी। जो मगही है दोस्तों वो बिहारी भाषा की बोली है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है, खड़ी हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? माघी, शौरसेनी, ब्राचड़, अर्धमागधी। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, शौरसेनी। कौन सा दोस्तों? Option B, Shauraseni. तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि भाषा के आधार पर भारतीय राज्यों की पुनः संरचना की गई थी। भाषा के आधार पर भारतीय राज्यों की पुनः संरचना की गई थी उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में, उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में, उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में, उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। भाषा के आधार पर दोस्तों पहला आंध्र प्रदेश राज्य बनाया गया था तेलुगु भाषा पर। दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, किस तिथि को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया? किस तिथि को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया? 26 जनवरी 1950, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास, 14 सितंबर 1950, 15 अगस्त 1947। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास। इसका बिल्कुल राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
तो दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है आपकी स्क्रीन पर कि हिंदी की आदि जननी है, हिंदी की आदि जननी है प्राकृत, पाली, अपभ्रंश, संस्कृत। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी संस्कृत। हिंदी की आदि जननी संस्कृत से दोस्तों हिंदी निकली है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? चौदह सितंबर, अट्ठाईस सितंबर, दस अक्टूबर और ग्यारह जून। दोस्तों इसका सही आंसर आपको बताना है क्या होगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका चौदह सितंबर। चौदह सितंबर दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन ए। चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि हिंदी की विशिष्ट बोली ब्रजभाषा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? तकनीकी भाषा, राष्ट्रभाषा, काव्य भाषा, राजभाषा। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी काव्य भाषा। जो दोस्तों ब्रजभाषा है वो काव्य भाषा से अधिक प्रसिद्ध है दोस्तों। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि भारतवर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे? भारतवर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे? राजभाषा, विभाषा, तकनीकी भाषा, राष्ट्रभाषा। तो दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा राज्य भाषा। किसमें दोस्तों? राज्य भाषा। और राज्य भाषा दोस्तों भाग सत्रह में दिया हुआ है संविधान में। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है हिंदी किस भाषा परिवार की भाषा है? हिंदी किस भाषा परिवार की भाषा है? द्रविड़, आस्ट्रिक, चीनी तिब्बती, भारोपीय। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। कौन सा दोस्तों? ऑप्शन डी भारोपीय है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि भारत में सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? भारत में सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? संस्कृत, तमिल, उर्दू, हिंदी। दोस्तों इसका आंसर आप बता सकते हैं क्या हो जाएगा दोस्तों इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हिंदी। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि हिंदी भाषा का जन्म हुआ है, हिंदी भाषा का जन्म हुआ है लौकिक संस्कृत से, पाली संस पाली प्राकृतिक से, पाली प्राकृत से, वैदिक संस्कृत से, अपभ्रंश से। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अपभ्रंश से। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि हिंदी में से कौन सी बोली अथवा भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है?
बांगरू, अवधि, तेलुगु, कन्नौजी। दोस्तों इसका आपको आंसर बताना है, तो इसका सही आंसर बताएं तो क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन सी तेलुगु इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि हिंदी की विशिष्ट बोली ब्रजभाषा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? दोस्तों ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, तो इसका आप आंसर बता सकते हैं क्या हो जाएगा दोस्तों? काव्य भाषा, ऑप्शन सी काव्य भाषा। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि भारतवर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे? दोस्तों ये क्वेश्चन शायद आपको बताने है, रिपीट हुआ है दोस्तों, लेकिन आपको बताना राष्ट्रभाषा, विभाषा, तकनीकी भाषा, राजभाषा। दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका राजभाषा, ऑप्शन डी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है दोस्तों, डुडाली बोली है, डुडाली बोली है दक्षिणी राजस्थान की, पश्चिमी राजस्थान की, उत्तरी राजस्थान की, पूर्वी राजस्थान की। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी पूर्वी राजस्थान की। कौन सा दोस्तों? डुडाली पूर्वी राजस्थान की बोली है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? ब्राह्मी, देवनागरी, सौराष्ट्री, गुरुमुखी। तो दोस्तों जो गुरुमुखी है वो पंजाबी दोस्तों की वो लिपि है। दोस्तों हिंदी की बतानी है आपको, तो क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी देवनागरी। देवनागरी दोस्तों जो हिंदी की लिपि है दोस्तों वो देवनागरी है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि हिंदी भाषा की बोलियों के वर्गीकरण के आधार पर छत्तीसगढ़ी बोली है पश्चिमी हिंदी, पहाड़ी हिंदी, राजस्थानी हिंदी, पूर्वी हिंदी। तो दोस्तों अब आपको बताना है जो छत्तीसगढ़ी बोली है वो किस प्रकार की दोस्तों किस में रखी जाएगी, हिंदी कौन सी भाषा है दोस्तों, कौन सी हिंदी है, तो ये आपको बताना है। दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? पूर्वी हिंदी, क्योंकि दोस्तों छत्तीसगढ़ का है हमारा पूरब में है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सी पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है? कौन सी पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है? ब्रजभाषा, कन्नौजी, बघेली, बुंदेली। तो दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी बघेली। कौन सी नहीं है दोस्तों? बघेली, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है दक्षिणी भारत हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दक्षिणी भारत हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बेंगलोर, चेन्नई, मैसूर, हैदराबाद। दोस्तों कहाँ का पूछा? दक्षिण का। दक्षिणी भारत हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों आपको बताना है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी चेन्नई। दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि हिंदी भाषा के हिंदी भाषा के विकास का सही अनुक्रम कौन सा है? हिंदी भाषा के विकास का सही अनुक्रम कौन सा है? प्राकृतिक अपभ्रंश हिंदी पाली, अपभ्रंश पाली प्राकृतिक हिंदी, हिंदी पाली अपभ्रंश प्राकृत, पाली प्राकृत अपभ्रंश हिंदी। तो दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो जल्दी से बताएं दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका पाली प्राकृत अपभ्रंश हिंदी, पाली प्राकृत अपभ्रंश हिंदी, यानी दोस्तों ऑप्शन डी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा दोस्तों? Option D. तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में किस विषय का वर्णन है? उच्चतम न्यायालय की भाषा, पत्राचार की भाषा, हिंदी के विकास के लिए निर्देश, संघ की भाषा। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, हिंदी के विकास के लिए निर्देश। जो दोस्तों राजभाषा है वो 343 में है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है ब्रजभाषा है। तो दोस्तों ये पहला ही क्वेश्चन था, अब दोबारा रिपीट हो गया। पश्चिमी हिंदी, बिहारी हिंदी, पहाड़ी हिंदी, पूर्वी हिंदी। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए पश्चिमी हिंदी। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? अर्धमागधी, शौरसेनी, ब्राचड़, मागधी। तो दोस्तों अब आपको बताना इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा शौरसेनी। दोस्तों कुछ क्वेश्चन दोबारा दोबारा रिपीट हो गए हैं जिससे कि आपको याद बना रहे। दोस्तों जितना ज़्यादा क्वेश्चन आपके सामने आएगा आपके उतना ही ज़्यादा वो क्वेश्चन मजबूत हो जाएगा। इंपॉर्टेंट दोस्तों कुछ क्वेश्चन है जिनको रिपीट किया गया है। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन है दोस्तों हिंदी की आदि जननी, तो इसका आप बता सकते हैं दोस्तों क्या हो जाएगा? संस्कृत। तो चलते हैं फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन है कि हिंदी वर्णमाला में आयोग व वर्ण कौन से हैं? हिंदी वर्णमाला में आयोग व वर्ण कौन से हैं? ई ई उ उ अ ह अ आ। तो दोस्तों अब आपको बताना है जो आयोग वाह वर्ण है दोस्तों वो कौन से हैं। तो जल्दी से बताएं दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। कौन सा दोस्तों? ऑप्शन सी। ये हमारे कौन से दोस्तों आयोग वाह वर्ण हैं ये दोनों।
तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन है वर्णमाला कहते हैं, वर्णमाला कहते हैं। तो ऑप्शन है दोस्तों वर्णों के संकलन को, शब्द गणना को, वर्णों के व्यवस्थित समूह को, शब्द के समूह को। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों जल्दी से बताएं इसका आंसर। तो ऑप्शन सी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा? Option C. तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन है हुआ है निम्न में से कंठ ध्वनियाँ कौन सी हैं। दोस्तों ये ऑप्शन दिए हुए हैं तो आपको बताना है इसमें से क्या हो जाएगा दोस्तों इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन डी। कंठ से दोस्तों यही बोले जाते हैं क और ख, क ख। दोस्तों कहाँ से बोले जाते हैं? कंठ से। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये सभी दोस्तों आपको करा दिए हैं, आपने वीडियो देखी होंगी, अभी भी नहीं देखी है तो दोस्तों आप ज़रूर जाकर उनको देखें। तो अब यहाँ पर स्थान के आधार पर बताइए कि मूर्धन्य व्यंजन कौन से हैं। ड और ढ, ज झ, प फ, ग और घ। तो दोस्तों अब बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। कौन सा हो जाएगा दोस्तों? Option A. तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो अब दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्न में से, निम्न में से अल्पप्राण वर्ण कौन से हैं? क क, थ, ध, फ, व, अ, अ। दोस्तों अल्प प्राण आपको बताना है। तो अल्प प्राण दोस्तों इसमें क्या हो जाएगा? Option A. पहला और तीसरा दोस्तों क्या होता है हमारा? अल्प प्राण। और दो चार ये दोस्तों हमारे महाप्राण हो जाते हैं, दो चार पाँच। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है निम्न में से नासिकीय व्यंजन कौन सा है। दोस्तों इसमें आपको बताना है नासिकीय व्यंजन कौन सा है। तो बता सकते हैं दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन ए। दोस्तों ये सही जो पांचवें वर्ण होते हैं दोस्तों वो हमारे क्या होते हैं? नासिकीय व्यंजन। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है ए ए वर्ण क्या कहलाते हैं? मूर्धन्य, ओष्ठ्य, कंठ तालव्य, नासिकीय। दोस्तों अब बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कंठ तालव्य। क्या दोस्तों? कंठ तालव्य, क्योंकि अ और ई से मिलकर दोस्तों ए बनता है। तो अ क्या है हमारा कंठ का और ई क्या है? तालव्य से बोली जाती है। तो दोस्तों ये कंठ तालव्य हो जाएगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है हिंदी वर्णमाला में आया हुआ वर्ण कौन से हैं। तो दोस्तों ये तो अभी बताया था, तो जल्दी से बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option C. कौन सा हो जाएगा दोस्तों? Option C. तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो कौन सा अमानक वर्ण है? कौन सा अमानक वर्ण है? दोस्तों ये ऑप्शन दिए हुए हैं घ, म, ध, ख। तो आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन बी। कौन सा दोस्तों? ऑप्शन बी अमानक वर्ण है, ऑप्शन बी यानी कि म। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है क, ग, ज, फ ध्वनियाँ किसकी हैं? दक्षिणी भाषाओं की, अरबी फारसी की, संस्कृत की, अंग्रेजी की। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा अरबी फारसी की। किसकी दोस्तों? अरबी फारसी की। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि हिंदी में मूलतः हिंदी में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी होती है? ये दोस्तों यहाँ पर गलत लिखा हुआ, कितनी होती है लिखा है, यानी हिंदी में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी होती है? दोस्तों बताएं, पचास, इक्यावन, बावन, तिरपन। दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बावन। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है छ ध्वनि किसके अंतर्गत आती है? घोष वर्ण, संयुक्त वर्ण, तालव्य, मूल स्वर। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा संयुक्त वर्ण। क्या दोस्तों? ये होते हैं हमारे संयुक्त वर्ण। और कौन से होते हैं? छ, त्र, ज्ञ। ये क्या होते हैं दोस्तों? संयुक्त वर्ण होते हैं। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। ऑप्शन है छ, त्र और ज्ञ, और यह का नहीं होगा दोस्तों, क्या होगा? ह, क्योंकि ह के बाद ही दोस्तों ये आता है हमारा छ। तो ऑप्शन दोस्तों यही हो जाएगा ह। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है ज्ञ वर्ण किस वर्णों के संयोग से बनता है? किससे बनता है दोस्तों? जो ज्ञ होता है वो किससे बनता है? कौन कौन से के संयोग संयुक्त व्यंजन है दोस्तों, दो वर्णों से मिलकर बना होगा। तो बताएं कौन कौन से होते हैं वो? दोस्तों वो होते हैं हमारे ऑप्शन डी वाले, ये हमारे होते हैं दोस्तों ज और ई, ये दोस्तों मिलाकर क्या बनाते हैं? ज्ञ। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है अघोष वर्ण कौन सा है? अघोष वर्ण कौन सा है? अ, ह, श, ज, झ। अब दोस्तों आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका आपका ऑप्शन सी, स। दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर है। और ये जो हमारे जो रह गई ये कैसे होते हैं? सघोष। सघोष में दोस्तों सभी स्वर आते हैं। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है घ का उच्चारण स्थान कौन सा है? कंठ, तालु, दंत, मूर्धा। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर है कंठ। कहाँ से दोस्तों? कंठ से बोला जाता है घ। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि इनमें संयुक्त व्यंजन कौन सा है? तो दोस्तों संयुक्त व्यंजन हमने आपको बताया था कौन से कौन से तीन होते हैं, छ, त्र और ज्ञ। दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन ए ज्ञ। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत नहीं है? न, ट, त, द। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है चित्र किसके वर्ण किसके संयोग से बना है? दोस्तों ये हमको बताना है किससे बना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपके सामने। दोस्तों यहाँ पर ये हलंत लगा हुआ और ये वाला हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। कौन सा दोस्तों? Option B. तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है हिंदी वर्णमाला से स्वरों की कुल संख्या कितनी है? दस, ग्यारह, बारह, तेरह। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या होगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, ग्यारह होती है दोस्तों स्वरों की संख्या। और दोस्तों तेरह जो हमारे ये होते हैं इनको जोड़कर कितनी हो जाती है? तेरह। ये दोस्तों आयोगवास होते हैं। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित में कौन स्वर नहीं है? निम्नलिखित में कौन स्वर नहीं है? अ यानी कि ए, उ या अ। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो जल्दी से बताएं दोस्तों इसका आंसर। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, ये दोस्तों स्वर नहीं है और सभी क्या है? स्वर। तो दोस्तों अ से ओ तक हमारे स्वर होते हैं। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है निम्नलिखित में कौन ट वर्ग नहीं है? दोस्तों ये आपके ऑप्शन दिए हुए हैं, अब आपको बताना है ट वर्ग नहीं है। ट ये दोस्तों आपके क्या होते हैं? ट वर्ग वाले होते हैं। तो अब इसमें देखें कौन सा नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन सी वाला नहीं है इसमें, और सभी मिल जाएंगे। तो ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या है। हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या है बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन बी तैंतीस, इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है निम्नलिखित में से कौन सा पश्च स्वर है? पश्च स्वर दोस्तों बताना है। तो ई, ड, आ, ज। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आ। आ हमारा कैसा है दोस्तों? पश्च स्वर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन योगवाह है? महाप्राण, अल्पप्राण, विसर्ग, संयुक्त व्यंजन। दोस्तों अब आपको बताना है योगवाह कौन से हैं, कौन से दोस्तों योगवाह होते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों विसर्ग, विसर्ग को योगवाह कहते हैं। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ पर दोस्तों आपके 50 क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाते हैं। तो क्वेश्चन दिया हुआ है छह ध्वनि का उच्चारण स्थान है, ओष्ठ, तालव्य, दंत्य, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी तालव्य। कौन सा दोस्तों? ऑप्शन बी तालव्य इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है तालव्य व्यंजन है। दोस्तों ये सभी आपको दिए हुए हैं, तो इसमें से जल्दी से बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों तालव्य व्यंजन हो जाएंगे आपके च, छ, ज, झ। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है य और लव किस वर्ग के व्यंजन हैं? ऊस, ओष्ठ, अंतस्थ, तालव्य। दोस्तों ये कौन से हो जाएंगे हमारे? तो ये हो जाते हैं दोस्तों अंतस्थ। कौन से हो जाते हैं दोस्तों? अंठस्थ। और उसमें जो होते हैं स स स ह दोस्तों वो होते हैं। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है अनुनासिक व्यंजन कौन से होते हैं? अनुनासिक व्यंजन कौन से होते हैं? वर्ग के चतुर्थाक्षर, वर्ग के तृतीयाक्षर, वर्ग के पंचमाक्षर, वर्ग के प्रथमाक्षर। दोस्तों अनुनासिक आप बता सकते हैं, तो बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, जो पांचवें होते हैं, पांचवें अक्षर जो दोस्तों होते हैं वो हमारे क्या होते हैं? अनुनासिक होते हैं। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और दोस्तों वीडियो को शेयर जरूर कर दें और चैनल लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर दें। तो हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या है, हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या है नौ, ग्यारह, चौदह, आठ। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि ग्यारह। कितने दोस्तों? ग्यारह। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। कंठ ओष्ठ ध्वनि का उच्चारण है ए, ओ, तालव्य, क। दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन बी। ऑप्शन बी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है भाषा निर्माण की इकाइयों का सही अनुक्रम है। भाषा निर्माण की इकाइयों का सही अनुक्रम है पद, वाक्य, ध्वनि, शब्द, शब्द, वाक्य, ध्वनि, पद, शब्द, ध्वनि, वाक्य, पद, ध्वनि, शब्द, पद, वाक्य। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, ध्वनि, शब्द, पद, वाक्य। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि प्रयत्न के आधार पर ल किस प्रकार की ध्वनि है? उत्क्षिप्त, प्रकंपित, संघर्षहीन, पशिरवक। दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। ऑप्शन डी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्न में से शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। निम्न में से शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। उन्नति, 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 उन्नति। तो दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, एकदम राइट लिखा हुआ है। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि यह रास्ता दुर्गम है, सावधानी से चलें। तो दोस्तों इसकी आपको शुद्ध वर्तनी बतानी है। तो ये चार ऑप्शन आपके सामने देखें दोस्तों और इसका आंसर दें। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन बी दुर्गम। क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन बी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। तो दोस्तों ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, तो जल्दी से बताएं इसका आंसर। तो अन्वेषण दोस्तों ऑप्शन सी में बिल्कुल राइट लिखा हुआ है, बिल्कुल सही है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। अब दोस्तों जहानवी आपको बताना है किसमें शुद्ध लिखा हुआ है। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। ऑप्शन सी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। अब दोस्तों आपको शुद्ध वर्तनी बतानी है तो क्या हो जाएगा सिक्सटी थ्री का, तो ऑप्शन बी अधपंथ पतन। दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन बी। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो क्वेश्चन दिया हुआ है शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। सृष्टि दोस्तों लिखा हुआ है, तो आपको बताना है इसमें शुद्ध किसमें लिखा हुआ है। तो दोस्तों देखें और इसका आंसर दें, चार ऑप्शन आपके सामने है। दोस्तों इसका ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर कृपा आपको बताना है कौन सा सही लिखा हुआ है। दोस्तों इसमें भी आपको शुद्ध वर्तनी का ही चयन करना है। तो ऑप्शन बी दोस्तों इसमें भी बिल्कुल ठीक लिखा हुआ है। कृपा कैसे लिखा जाता है दोस्तों, इस तरीके से कृपा लिखा जाता है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए तहसीलदार। दोस्तों तहसीलदार ही है, तहसीलदार ही आपको बताना है किसमें ठीक लिखा हुआ है। चार ऑप्शन आपके सामने, तो जल्दी से बताएं दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ऑप्शन डी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। दोस्तों अपकृति लिखा हुआ है, तो ये इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। ऑप्शन सी दोस्तों बिल्कुल सही है, अपकीर्ति दोस्तों ऑप्शन सी में बिल्कुल शुद्ध लिखा हुआ है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों शुद्ध वर्तनी का चयन करना है, यानी कि छः का आपको बताना है दोस्तों कौन सा सही लिखा हुआ है। छः दोस्तों ये हमारे किस तरीके से लिखा जाता है, इस तरीके से। तो किसमें दिया हुआ है? ऑप्शन बी में। ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों अब इसमें बताना तरुण का, तो शुद्ध वर्तनी दोस्तों तरुण की क्या है? तो तरुण की दोस्तों शुद्ध वर्तनी दी हुई है आपकी ऑप्शन नंबर सी में। किसमें दोस्तों? ऑप्शन सी में तरुण सही लिखा हुआ है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। कुमुदनी दोस्तों आपको बताना है कौन सा सही लिखा हुआ है। कुमुदनी कौन से ऑप्शन में दोस्तों सही लिखा हुआ है? तो ऑप्शन बी में बिल्कुल राइट लिखा हुआ है दोस्तों। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। बर्तन बताना दोस्तों कौन सा ठीक लिखा हुआ है, बर्तन। दोस्तों बर्तन आपका ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर दोस्तों, बर्तन इस तरीके से लिखा जाता है दोस्तों ऑप्शन बी में। तो चलते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ प्रधानमंत्री में मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता की। प्रधानमंत्री ने ने होना चाहिए यहाँ पर दोस्तों, मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता की। अब जो मंत्रिमंडल है दोस्तों इसकी हमको शुद्ध वर्तनी बतानी है। तो कौन से ये चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तो इसमें से आपको बताना है कौन सा ऑप्शन एकदम राइट हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। तो चलते हैं फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ वह इन सब तथ्यों से अनिविज्ञ है। तो अनिविज्ञ दोस्तों आपको बताना है इसकी शुद्ध वर्तनी क्या हो जाएगी। ए बी सी डी दोस्तों चार ऑप्शन है, तो इसमें से आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाए। तो दोस्तों अभी अनिविज्ञ, अनविज्ञ दोस्तों ऑप्शन सी बिल्कुल राइट है। अनविज्ञ कैसे लिखा जाएगा? अनविज्ञ दोस्तों इस तरीके से लिखा जाएगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है स्वतंत्रता संग्राम, स्वतंत्र संग्राम में हजारों वीरों ने अपने प्राणों की आहुति दी, यानी कि दोस्तों स्वतंत्र बताना है आपको। तो कौन सा सही लिखा हुआ है दोस्तों? इसमें आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। कौन सा दोस्तों? Option B. ऑप्शन बी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है भारतीय समाज का पुनरुत्थान शिक्षा के विकास से संभव है। तो पुनरुत्थान की दोस्तों आपको बतानी है शुद्ध वर्तनी, तो क्या हो जाएगी? तो ऑप्शन ए दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है उनके स्नेह की अंतर्स्थलीय शरीता मुखमुद्रा से स्पष्ट झांक रही थी। दोस्तों अब आपको इसका बताना है शुद्ध वर्तनी क्या हो जाएगी। चार ऑप्शन दोस्तों आपके सामने है, तो जल्दी से बताएं। तो ऑप्शन डी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है नायिका उद्ग्रीव रहकर दिनभर नायक की प्रतिमा करती रही। दोस्तों अब आपको इसका बताना है उद्ग्रीव का, तो इसकी शुद्ध वर्तनी दोस्तों क्या हो जाएगी? तो ऑप्शन दिए हुए हैं, तो जल्दी से बताएं दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए। ऑप्शन ए दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है युधिष्ठिर सबसे बड़े पांडव थे। तो दोस्तों युधिष्ठिर की आपको बतानी है, बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट दोस्तों है, ये आपसे पूछा जाता है क्वेश्चनों में दोस्तों, जरूर आता है ये एग्जाम में दोस्तों पूछा जाता है युधिष्ठिर की शुद्ध वर्तनी। तो आपको बताना है इसका सही आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है अनुशासन के अभाव में विद्यार्थियों में उच्छृंखला आती है। तो दोस्तों उच्छृंखला आपको बताना है, तो किसमें शुद्ध दिया हुआ है, तो जल्दी से बताएं दोस्तों। तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल राइट आंसर है दोस्तों, ऑप्शन डी। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि सभी देशवासियों को देश की समस्याओं के समाधान के लिए स्वयमेव सन्नद्ध हो जाना चाहिए। तो दोस्तों अब आपको इसका बताना है यहाँ पर क्या आएगा शुद्ध वर्तनी। तो देखें दोस्तों चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, तो आपको सही आंसर बताना है। तो जल्दी से बताएं दोस्तों इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी। ऑप्शन डी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, सन्नद्ध। इस तरीके से दोस्तों ये हो जाएगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कृष्ण भक्ति काव्य में ऐसा बहुत कुछ है जो नित्य और निमित्तिक सांप्रदायिक कामों से संबंधित है। तो दोस्तों अब आपको बताना है निमित्तिक की शुद्ध वर्तनी क्या हो जाएगी। दोस्तों चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, इनको पढ़ें और इसमें से शुद्ध वर्तनी दोस्तों आपको बतानी है। तो ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा, नैमित्तिक। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है दिन व दिन रसायनों के अप्रत्याशित प्रभाव सामने आ रहे हैं। दिन ब दिन रसायनों के अप्रत्याशित प्रभाव सामने आ रहे हैं। अप्रत्याशित अप्रत्याशित दोस्तों ये चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तो इसमें आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। कौन सा दोस्तों? ऑप्शन बी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है उपनिषदों को गीता का स्रोत कहा जाता है। दोस्तों ये आपके सामने दिए हुए हैं, तो अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाए। तो ऑप्शन सी दोस्तों स्रोत बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन सी। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ पति पत्नी के जोड़े को दंपति कहते हैं। तो दोस्तों दंपति की शुद्ध वर्तनी बतानी है, तो इसमें कौन सा ठीक हो जाएगा दोस्तों। चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, तो आपको इसका सही आंसर बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी। कौन सा ऑप्शन डी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है विक्रमी संवत ईस्वी संख्या से सत्तावन वर्ष आगे रहता है। दोस्तों संवत आपको बताना है, तो किस तरीके से लिखा जाएगा, इसमें शुद्ध क्या है, कौन सा दोस्तों शुद्ध है तो बताएं। तो ऑप्शन डी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है अत्यधिक व्यस्तता से जीवन में निरसता आ जाती है। तो दोस्तों अत्यधिक की आपको बतानी है, इसमें कौन सी शुद्ध वर्तनी हो जाएगी। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तो जल्दी से बताएं दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अत्यधिक। दोस्तों ऑप्शन ए में शुद्ध दिया हुआ है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है अंग प्रत्यारोपण के क्षेत्र में भारतीय शल्य चिकित्सा पर्याप्त सफल रहे हैं। तो दोस्तों चिकित्सक का आपको बताना है कौन सा इसमें शुद्ध दिया हुआ है। दोस्तों ऑप्शन सी चिकित्सक, ऑप्शन सी में बिल्कुल सही दिया हुआ है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि संस्कृत संश्लिष्ट भाषा है। तो दोस्तों संश्लिष्ट आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ए बी सी डी में से। दोस्तों देखें और इसका आंसर दें, पढ़ें इसको। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, कौन सा ऑप्शन सी संश्लिष्ट। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 89 पर। तो दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है मंदाकिनी की जलधारा अजस्र रूप से प्रवाहित हो रही थी। दोस्तों अब आपको बताना है इसका शुद्ध क्या हो जाएगा। इसका दोस्तों बताना है आपको शुद्ध शब्द कौन सा हो जाएगा ए बी सी डी में से। तो जल्दी से बताएं दोस्तों इसका आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों अजस्त्र, अजस्त्र ऑप्शन ए दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है सभी भारतीय गीता के महात्म्य से परिचित हैं। महात्म्य, महात्म्य तो कोई त्रुटि नहीं है, महात्म्य। तो दोस्तों अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। कौन सा दोस्तों ऑप्शन बी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, तो दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है आपका कि शारीरिक आरोग्य के लिए प्रातः एवं संध्याकालीन भ्रमण अत्यंत लाभप्रद माना गया है? आरोग्य, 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 आरोग्य। तो दोस्तों इसका बताना है आपको शुद्ध वर्तनी, तो जल्दी से बताएं क्या हो जाएगा दोस्तों इसका सही आंसर। तो ऑप्शन सी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, आरोग्य। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है मदर टेरेसा का जीवन रोगियों के सेवा शुश्रूषा। तो दोस्तों शुश्रूषा बताना है आपको कौन सी में शुद्ध लिखा हुआ है, तो जल्दी से देखें दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाए। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है ज्ञान का भंडार अथाह होता है, ज्ञान का भंडार अथाह होता है। दोस्तों ज्ञान आपको बताना है कौन सी में शुद्ध लिखा हुआ है, तो जल्दी से बताएं दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल राइट आंसर है। कौन सा दोस्तों? ऑप्शन ए इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि शारीरिक आरोग्य के लिए प्रातः एवं संध्याकालीन भ्रमण, तो दोस्तों ये अभी किया था, तो आरोग्य का आपको बताना है। तो इसका सही आंसर दोस्तों क्या था? तो इसका सही आंसर था आपका 94 का ऑप्शन सी आरोग्य। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि दिए गए शब्दों में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है सच्चिदानंद, सच्चिदानंद। तो दोस्तों सच्चिदानंद आपको बताना है इसमें शुद्ध कौन सा हो जाएगा, तो जल्दी से बताएं दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा दोस्तों? ऑप्शन ए। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दोस्तों दिए हुए हैं कि दिए गए शब्दों में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, तो दोस्तों इसमें आपको शुद्ध वर्तनी बतानी है। तो जल्दी से देखें दोस्तों सुसुप्ति, तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, सुसुप्ति इस तरीके से लिखा जाता है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को कहते हैं, दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को कहते हैं समास, उपसर्ग, प्रत्यय, संधि। तो जल्दी से बताएं दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दो वर्णों के मेल, वर्णों का मेल दोस्तों किस में होता है? संधि में होता है। किस में? संधि में होता है। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि संधि कितने प्रकार के होते हैं? दो, तीन, चार, पाँच। दोस्तों बताएं संधि कितने प्रकार की होती हैं? तो दोस्तों संधि होती है आपकी तीन प्रकार की। कौन कौन सी? दोस्तों स्वर संधि, एक होती है आपकी व्यंजन संधि और एक होती है विसर्ग संधि। और दोस्तों स्वर संधि में पांच संधि और होती हैं जो कि हमने आपको सभी करा दी हैं। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है दयानंद में प्रयुक्त संधि का नाम है दीर्घ, व्यंजन संधि, यण संधि, गुण संधि। तो दोस्तों अब आपको बताना है दयानंद में कौन सी संधि हो जाएगी। 99 का दोस्तों इसमें हो जाएगी दीर्घ संधि, दया प्लस आनंद, इसकी दोस्तों हो जाएगा दया प्लस आनंद।
आनंद। तो दोस्तों आ यहाँ से आ जाएगा और आ यहाँ से आ जाएगा, दोनों मिलाकर दोस्तों आ बनाएंगे तो दीर्घ संधि हो जाएगी। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है दोस्तों, कपीस में प्रयुक्त संधि का नाम है। कपीस में प्रयुक्त संधि का नाम है दीर्घ संधि, विसर्ग संधि, यण संधि, वृद्धि संधि। तो दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा दीर्घ संधि, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर कपीस में ये बड़ी मात्रा आ रही है दोस्तों ई की, तो ये क्या बनाती है, दीर्घ संधि बनाती है। तो दोस्तों यहाँ पर आपके हंड्रेड क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं, और अगर आपका दोस्तों अच्छा रेस्पॉन्स रहा तो फिर हम और आगे इससे भी बड़ी दोस्तों वीडियो आपके लिए लेकर आएंगे, जिसमें संधि, समास, रस, अलंकार दोस्तों ये सभी टॉपिक जो भी रह गए हैं वो सभी हम इसमें कवर करेंगे। और दोस्तों इसको सौ से बढ़ाकर हम दो सौ भी कर देंगे। तो बस आप वीडियो को शेयर करें अपने सभी दोस्तों में और वीडियो को लाइक करें दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंचाएं। तो अब इस वीडियो को यहीं पर करते हैं समाप्त। तो कम समय में दोस्तों, ज़्यादा समय नहीं लगा है इस वीडियो में, हमने हंड्रेड क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं। तो इसी तरीके से दोस्तों और कम समय में हम टू हंड्रेड क्वेश्चंस करेंगे। तो आप बस अपनी प्रैक्टिस को बनाए रखें दोस्तों। तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। Thank you all.